हेलो एवरीबन दिस इस सुमंगल सिकरबार एड़ वाचिंग इंगलिश वे एकेडमी आज दो बज़े की जैसे की दुपहर की क्लास है इस क्लास में रेगुलर आपको ग्रेमर मिलने बाला है और आज हम पढ़ने बाले हैं आर्टिकल्स इससे पहले मैं आपको बता देता हू कि ऐसे ही आज थोड़ी सी विवस्ताएं नहीं है विवस्ताएं हैं इस बजय से में आज फेस केम वीडियो आपको सामने चेहरे जो वीडियो की कैपसिटी का वीडियो होता है वीडियो क्वालिटी में उस तरह से आपको वीडियो अब नहीं करा परा हूं sorry for that लेकिन आगे एसे वीडियो तो यह सती में मिलेगा आज मुझे ऐसे ही पढ़ाना पढ़ रहा है पिना फेस्केम के तो आर्टिकल सम्पढ़ेंगे तो आर्टिकल में basically बात करें अगर काइंड आपसे कोई पोछता है तो आर्टिकल दो काइंड में होते हैं definite article जिसमें दा आता है और indefinite article जिसमें A और N आते हैं तो सबसे पहले indefinite article को पढ़ लेते हैं indefinite article क्या होता है अभी मैंने बताया A और N तो पहले एक ही बात करते हैं indefinite article में A है और क्योंकि अनिश्चिज जगों पर इसे यूज के जाता है और निश्चे जगों पर यूज़ करते हैं दर को इसलिए वो definite article बोला जाता है अब एक ही बात करें तो वो singular countable nouns जो की consonant से start होती है और consonant का sound देती है उनसे पहले article A का यूज़ किया जाता है जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं मैन मैं M consonant है इसलिए यहाँ पर A लग रहा है अब pen, pen में P consonant है इसलिए यहाँ पर P लग रहा है और A University थर्ड एक्जमपल मैंने लिया है A के लिए तो उसमें A University में U क्योंकि start तो हो रहा है यू वोबल से लेकिन sound इसका या से होता है University और या एक consonant होता है इसलिए यहाँ पर University से पहले भी A लगा रहे है अब बात हम करें अगर Article N की तो Article N को यूज कर जाता है इसके ठीक अपोजित है यहाँ पर Article N Article A के अपोजित है तो Article N को यूज करते है उन countable noun से पहले उन singular countable noun से पहले जो की wobble से शुरू होती है और wobble का sound देती है और wobble कौन से होते है A, E, I, O, U अगर आप लोग नहीं जानते तो बता देता हूं English में जो 26 letters होते है उसमें A, E, I, O, U 5 wobbles होते हैं बाकि के जो बचे वो 21 consonant होते हैं तो देखिए Article N को यूज कर रहे हैं wobble से starting या और wobble का sound देते हैं उन noun से पहले और वो भी singular noun से पहले तो Article N यहाँ पर देखिए N, Apple Apple एक wobble से start हो रहा है N, Orange Orange एक wobble से start हो रहा है वो wobble होता है और N, Honest Honest wobble से start तो नहीं हो रहा लेकिन यह sound दे रहा है wobble का कैसे क्योंकि H होता है silent यहाँ पर इसको Honest की बजाए Honest बोला जाता है यह से कि N, Honorable भी कहा जा सकता है N, Honest भी कहा जा सकता है इसी तरह से यहाँ पर N, M, A M, A में M तो consonant होता है लेकिन इसको बोलने में sound आ रहा है M, A यानि कि Wobble का sound है इसलिए इससे पहले भी Article A, N का यूज़ कर रहे है तो यहाँ पर यह हमने पढ़ा कि Article A और N में क्या मतलब अलग जो खासियत है और क्या different है यह हमने देख लिया तो Article A Consonant से शुरू होने बाली या Consonant का sound देने बाली Singular Countable N से पहले यूज़ करते हैं और Article N को यूज़ करते हैं Wobble का sound देने बाली Singular Countable N से पहले अब देखिए यहाँ पर Article जो Indefinite Article है यानि कि A और N इसके कुछ basic नियम में आपको बता रहा हूं वो देख लेते हैं पहला नियम देखिए यह कर रहा है Before Singular Countable Noun When it is mentioned for the first time Singular Countable Noun से पहले A और N को यूज़ करते हैं जब पहली बार उसे यूज़ किया जा रहा है किसी sentence में First time उसकी चर्चा की जा रही है तब जब introduce करा रहे है किसी के तब वहाँ पर A और N को ही यूज़ करते हैं कि I see a bird on that tree पहले example है I see a bird on that tree मैंने उस पेड़ पर एक पच्ची देखा तो I see a bird on that tree तो पहली बार चर्चा हो रही है पे उसकी पच्ची की इंट्रोडूश करा है पच्ची को तो I see a bird यहाँ पर A लगाया और I आगे अगर चर्चा होती इसी पच्ची की तो वहाँ पर हमें दा लगाना पड़ता और पहली बार हुई है तो A लगा रहे है अगला example देखिए An apple a day keeps a doctor away यहाँ पर तीन indefinite article है An apple a day An apple a day keeps a doctor away तो apple को introduce कराया है तो यहाँ पर वबिल से शुरू हो रहा है apple इसलिए L लगा रहे है A day दे को introduce कराया है पहली बार आया है दे तो यहाँ A लगा रहे है यह consonants शुरू हो रहा है इसलिए article A लगा है keeps a doctor away तो doctor भी D consonants से start हो रहा है और doctor को भी पहली बार introduce कराया है इसलिए यहाँ पर A आर्टिकल को यूज किया गया है वैसे यह कहाँ बता है यानि कि रोज एक सिब खाने से डॉक्टर हम से दूर रहता है अब देखते हैं साइकिंड जो इसका रूल है इंडेफिनेट आर्टिकल का उसे यह लिखा है before S, C, N यानि कि singular countable noun used example of class of things उन singular countable noun के पहले इसको use कर जाता है आर्टिकल A या N को यानि कि इंडेफिनेट आर्टिकल को जब पूरी class यानि कि पूरी जाती का बोध किया कर बारा है वो countable noun प्रेलिये नहीं बलकि पूरी जाती का बोध करा रहा है किसी class की तो वहाँ पर आर्टिकल A को use करते हैं या A को use करते हैं जैसे कि a horse is an animal यानि कि घोड़ा एक जानवर है तो घोड़ा यहाँ पर किसी individual एक घोड़े की बात नहीं कर रहे है बलकि पूरे घोड़े की पूरी पूरी प्रजाती की बात की जारी है कि घोड़ा क्या होता है घोड़ा एक जानवर होता है ईसे ही यहाँ पर an apple is a sweet fruit तो एपल एक मीठा फल है तो एपल के बारे में यहाँ पर पूरी जाती का बोध करा रहा है पूरे क्लास की बात करें किसी एक एपल की बाद नहीं की जा रही इसलिए यहाँ पर एन यूज किया गया है तो यह हुआ अब आते हैं आटिक का एक और थर्ड नियम की तरफ इसकी तरफ बढ़ते हैं तो देखिए इन दो मीनिंग ओफ वर्ड वन वन के अर्थ में इसको नुमेरिकल एडजेक्टिव के रूम में प्रियोग करते हैं वन के अर्थ में वन यानि की एक तो एक कार देता है जैसे की इसने मुझे एक पैन दिया उपर वाले सेंटेंस में उसको एक और दो करके यूज नहीं कर रहे थे वहाँ पर पूरी प्रजाथी के बोज के लिए यूज कर रहे थे जबकि यहाँ पर इसको काउंटेबल के रूम में यूज कर रहे हैं गिन्ने के रूम में यूज कर रहे हैं तो यहाँ पर A और नीचे बारे sentence में A, दोनों sentence में A ने one का अर्थ दिया है। तो यह हो रहा यहाँ पर article A और N के बारे में मैंने बताया तीन rules आपको बता हैं यानि कि indefinite article के बारे में indefinite article के बारे में मैं आगे आने बाले वीडियो में यानि कि कल के वीडियो में भी बताऊंगा और फिर हम the article दा के बारे में भी पढ़ेंगे समय रहा तो कली article दा भी शुरू हो जाएगा और उसके बाद आने बाले टाइम में आगे की grammar पढ़ेंगे